हेलो नमस्कार, स्वागत है आप सभी का the knowledge Guru के इस यूट्यूब चैनल पर। इस वीडियो में बताएंगे कब है पद्मिनी एकादशी व्रत, जानें शुभ मुहूर्त, पूजा विधि और व्रत का पारण का शुभ समय क्या है। वीडियो को अंत तक जरूर देखें, आपको पूरी जानकारी इस वीडियो में मिलने वाली है। तो पद्मिनी एकादशी शुक्ल पक्ष की एकादशी तिथि सावन के महीने में मनाई जाती है। इस बार पद्मिनी का व्रत अधिक मास में रखा जाएगा। कहा जाता है कि इस दिन व्रत रखने से भगवान विष्णु की कृपा प्राप्त होती है, साथ ही पितरों को मोक्ष प्राप्त होता है। इस बार पद्मिनी एकादशी व्रत कब रखा जाएगा और पूजा विधि क्या रहेगी, तो आइए जान लेते हैं पद्मिनी एकादशी व्रत की तारीख क्या है। तो पद्मिनी एकादशी तिथि का आरंभ 28 जुलाई को दोपहर दो बजकर बावन मिनट से आरंभ होगी और 29 जुलाई को रात के समय एक बजकर छः मिनट तक रहेगी। ऐसे में पद्मिनी एकादशी का व्रत 29 जुलाई को रखा जाएगा। वहीं 30 तारीख को सुबह सूर्योदय से दो घंटे के अंदर अंदर एकादशी व्रत का पारण किया जाएगा। आइए जानते हैं पद्मिनी एकादशी का पूजा विधि क्या है। तो पद्मिनी एकादशी के दिन पूरे विधि विधान के साथ पूजा अर्चना करनी चाहिए। पद्मिनी एकादशी के दिन सुबह जल्दी उठकर पानी में थोड़ा गंगा जल मिलाकर स्नान करें। इसके बाद भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी की पूजा करें। पूजा में पीले रंग के फूल, धूप, दीप, अक्षत, चंदन और दूर्वा अर्पित करें। साथ ही इस दिन पद्मिनी एकादशी की कथा पढ़ें और विष्णु चालीसा का पाठ करें और अंत में विष्णु चालीसा का पाठ ज़रूर करें और इस दिन पूरे दिन व्रत करें और शाम के समय फलाहार करें, अगले दिन व्रत खोलें। तो आइए जानते हैं पद्मिनी एकादशी का महत्व क्या है। हिंदू धर्म के अनुसार पद्मिनी एकादशी का व्रत जो व्यक्ति रखता है वह इस दिन जीवन में हर तरह के सुख भोग कर भगवान विष्णु के धाम को प्राप्त करता है। शास्त्रों में कहा गया है इस दिन व्रत को रखने से यज्ञ, तप और दान का महत्व है। कहा जाता है इस व्रत को रखने से भगवान विष्णु प्रसन्न होते हैं। व्रत को नियम और संयम के साथ पालन करना चाहिए।